Hello friends, welcome to this YouTube channel. और ये हमारा टैली के बेसिक कोर्स विद जीएसटी का पार्ट 60 वीडियो है। और आज के इस वीडियो लेक्चर में हम आपको बताएंगे कि किस तरीके से टैली सॉफ्टवेयर में नेगेटिव कैश और नेगेटिव स्टॉक की वार्निंग को शो किया जाता है और किस तरीके से उनकी वार्निंग को हटाया जाता है। और साथ ही में अगर आपने इसके पीछे के वीडियो लेक्चर्स को नहीं देखा है तो उन सभी वीडियोस की प्लेलिस्ट इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगी, वहां पे क्लिक करके पीछे के सभी वीडियो लेक्चर्स को देख सकते हैं। एंड फ्यूचर में आने वाली सभी वीडियोस को टाइम टू टाइम देखने के लिए आप इस चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए। तो आइए आज के इस वीडियो लेक्चर को शुरू करते हैं।
वीडियो को स्टार्ट करने से पहले आपसे एक रिक्वेस्ट है कि अगर आपने अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो आप इस रेड कलर के सब्सक्राइब बटन पर क्लिक करके सब्सक्राइब कर दीजिए और साथ में बने इस बेल आइकन को भी प्रेस कर दीजिए, जिससे हमारे चैनल पे आई हर लेटेस्ट वीडियो की अपडेट आपको नोटिफिकेशन के थ्रू मिलती रहेगी। तो आइए आज के इस टॉपिक को शुरू करते हैं।
तो यहाँ पे हम टैली सॉफ्टवेयर में आ चुके हैं और आज की इस वीडियो में हम आपको स्टेप बाय स्टेप पूरा प्रोसेस बताएंगे कि किस तरीके से हम टैली सॉफ्टवेयर में अपनी नेगेटिव कैश और नेगेटिव स्टॉक की वार्निंग को शो करते हैं। नेगेटिव कैश की वार्निंग हमारी तब शो होती है जब हम टैली सॉफ्टवेयर में कोई पेमेंट की एंट्री करते हैं और हमारे पास सफिशिएंट कैश नहीं होती, उसके बावजूद अगर हम कैश के थ्रू पेमेंट करते हैं तो वहाँ पे हमें एक मैसेज शो होता है जिसे हम नेगेटिव कैश की वार्निंग कहते हैं। और सेम इसी तरीके से जब हम नेगेटिव स्टॉक को सेल करते हैं, यानी जब हम टैली सॉफ्टवेयर में अपनी कोई सेल की एंट्री करते हैं लेकिन वो स्टॉक हमारे पास अवेलेबल नहीं होता, उसके बावजूद जब हम उसकी एंट्री करते हैं, उस स्टॉक को सिलेक्ट करते हैं, तो टैली हमें एक वार्निंग मैसेज शो करती है कि इतना स्टॉक अभी आपके पास अवेलेबल नहीं है और आप अगर इसकी एंट्री करेंगे तो आपका नेगेटिव में चला जाएगा। लेकिन कहीं पर टैली सॉफ्टवेयर में यह वार्निंग हमारी शो नहीं होती। तो इसीलिए इस वीडियो में हम आपको पूरा प्रोसेस बताते हैं कि अगर हम नेगेटिव कैश और नेगेटिव स्टॉक की वार्निंग को कैसे शो करेंगे। तो उसके लिए सबसे पहले हम आपको नेगेटिव कैश की वार्निंग दिखाते हैं जो पेमेंट की एंट्री करते टाइम आती है। तो उसके लिए गेटवे ऑफ टैली में रहते हुए ट्रांजैक्शंस वाले फीचर में अकाउंटिंग वाउचर्स में आ जाइए, जिसकी शॉर्टकट की है we. Accounting voucher में आने के बाद यहाँ से आप अपने कीबोर्ड से F5 की प्रेस कर दीजिए जो हमारी पेमेंट की है। तो यहाँ पे सिंपल हम आपको एक पेमेंट करके दिखाते हैं और दिखाते हैं किस तरीके से आपको नेगेटिव कैश की वार्निंग शो होगी। तो यहाँ पे बाय में सबसे पहले हम यहाँ पे अपने सप्लायर का नाम डाल देते हैं जिसको हम पेमेंट कर रहे हैं। तो यहाँ पे हम डाल देते हैं शुभम टेलीकॉम। यहाँ से हमने शुभम टेलीकॉम को 3,12,700 की पेमेंट करनी है। तो एग्जाम्पल के लिए हम यहाँ पे इसको 50,000 की पेमेंट कर रहे हैं और यहाँ पे हम ले लेते हैं अगेंस्ट रेफरेंस। Then उसके बाद जैसे हम कैश की पेमेंट करेंगे, कैश की पेमेंट करते टाइम आप देखेंगे यहाँ पे हमें रेड कलर का शो हो रहा है जिस पे लिखा हुआ है कि जो हमारा करंट बैलेंस है हमारे कैश में कोई अवेलेबल नहीं है और अगर हम पेमेंट करेंगे तो हमारा नेगेटिव में 50,000 चला जाएगा। और जैसे हम यहाँ पे एंट्री को एक्सेप्ट कराने लगेंगे, यहाँ नीचे की तरफ हमें एक वार्निंग भी शो हो रही है नेगेटिव कैश। इस नेगेटिव कैश की वार्निंग के बावजूद भी एंट्री हमारी एक्सेप्ट हो जाएगी और जब हम कैश का लेजर चेक करेंगे वहाँ पे हमारे 50,000 रुपये नेगेटिव में चले जाएंगे।
लेकिन कई बार हमें ये negative cash की वार्निंग भी शो नहीं होती, तो उस वार्निंग को आप किस तरीके से शो कराएंगे? तो उसके लिए दोबारा से हम गेटवे ऑफ टैली में रहते हुए अकाउंटिंग वाउचर्स में आ जाते हैं, पेमेंट के वाउचर को ओपन कर लेते हैं और पेमेंट के वाउचर में रहते हुए अपने कीबोर्ड से F12 की प्रेस कर दीजिए, जिससे हम यहाँ पे पेमेंट की कॉन्फ़िगरेशन वाली स्क्रीन पर आ जाएंगे और यहाँ पे आपको एक ऑप्शन शो होगा जिस पर लिखा हुआ है warn on negative cash balance, यहाँ से इसको येस कर दीजिए। ये आपका कभी कभार बाय डिफॉल्ट नो रहता है, तो यहाँ पे आप इसको येस कर दीजिए। इसको येस करना ही काफ़ी फायदेमंद रहता है, जिससे हमें ये भी कई बार पता चल जाता है कि जो हमारा कैश है वो हमारा नेगेटिव जा चुका है। तो यहाँ से जैसे ही इसे येस करेंगे उसके बाद हमें यहाँ पे उसकी negetive cash की बैलेंस की सारी रिपोर्ट शो हो जाएगी। यहाँ पे हम आपको दोबारा दिखाते हैं। तो यहाँ पे जैसे हम कैश के थ्रू कोई पेमेंट करेंगे तो उसके बाद हमें वो बैलेंस हमारा नेगेटिव में आ जाएगा और नीचे negetive cash की वार्निंग भी हमें शो हो जाएगी। इस तरीके से negetive cash की वार्निंग शो होती है। और दूसरा, अब हम आपको नेगेटिव स्टॉक की वार्निंग दिखाते हैं। नेगेटिव स्टॉक की वार्निंग देखने के लिए गेटवे ऑफ टैली में रहते हुए दोबारा ट्रांजेक्शन्स वाले सेशन में अकाउंटिंग वाउचर्स में आ जाइए और यहाँ से सेल के वाउचर में आ जाइए, इसकी शॉर्टकट की F8 की। सेल के वाउचर में रहते हुए सबसे पहले हम आपको सेल की एंट्री करते हैं। यहाँ पे हम पार्टी अकाउंट नेम सेलेक्ट कर लेते हैं, यहाँ पे उसकी जो भी हमारी प्राइस लेवल है, रिटेलर है, होलसेलर है, सेलेक्ट कर लेते हैं और सेल लेजर में @18%। अब यहाँ पे आप देखेंगे लिस्ट ऑफ स्टॉक आइटम में हमारे को सारे स्टॉक शो हो जाते हैं और यहाँ पे उसकी क्वांटिटी भी शो हो जाती है कि कितनी क्वांटिटी हमारे पास अवेलेबल है। लेकिन कई बार हम यहाँ पे इसकी क्वांटिटी को ध्यान में ना रखते हुए सिंपल यहाँ से इसको सेलेक्ट करा देते हैं। तो यहाँ पे MI Note 8 Pro के हमारे 60 पीसेस है और यहाँ पे अगर हम इसको 80 डाल देते हैं तो यहाँ पे नीचे की तरफ हमें कोई भी नेगेटिव की कोई भी यहाँ पे वार्निंग नहीं आई। अगर हम पूरी एंट्री भी यहाँ पे एक्सेप्ट करा देते हैं टैक्स लगा के, तो आप देखेंगे यहाँ पे हम एक्सेप्ट कराने तक आ गए, लेकिन हमें कोई भी यहाँ पे वार्निंग शो नहीं हो रही है। तो अगर वो वार्निंग हमारी किस तरीके से शो होगी, उस वार्निंग को शो कराने के लिए दोबारा से हम यहाँ पे अकाउंटिंग वाउचर्स में आ जाते हैं, सेल के वाउचर में आ जाते हैं। सेल के वाउचर में रहते हुए अपने कीबोर्ड से F12 की प्रेस कर दीजिए और यहाँ पे सबसे लास्ट में आपको अदर ऑप्शन में एक ऑप्शन शो हो रहा है warn on negative stock balance, यहाँ से इसे येस कर दीजिए। ये आपका बाय डिफॉल्ट नो रहता है, अगर ये आपका नो है तो यहाँ से इसे येस कर दीजिए। इसे येस करने के बाद जब भी आप फ्यूचर में सेल की कोई भी एंट्री करेंगे और आपका स्टॉक अगर नेगेटिव होगा तो यहाँ पे आपको वार्निंग शो हो जाएगी। MI Note 8 Pro यहाँ पे इसके 80 पीस हम यहाँ पे सेल कर रहे हैं। जैसे हम एंटर प्रेस करेंगे, यहाँ देखेंगे एंटर प्रेस करते ही यहाँ पे हमें नेगेटिव स्टॉक की वार्निंग शो हो गई कि जो हमारा MI Note 8 Pro हमारी स्टॉक आइटम है, इसके 80 पीस हमारे पास अवेलेबल नहीं है। अगर हम इसकी एंट्री करेंगे तो स्टॉक हमारा नेगेटिव में चला जाएगा। इस वार्निंग के बावजूद भी एंट्री हमारी आगे चली जाती है, एक्सेप्ट हो जाती है। लेकिन इससे हमें एक हिंट मिल जाती है कि हमारा ये स्टॉक नेगेटिव में जा रहा है और अगर आप चाहें तो यहाँ पे इसकी परचेज की एंट्री कर सकते हैं, उसके बाद इसकी सेल की एंट्री कर सकते हैं। तो I hope आप इस वीडियो में समझ गए होंगे किस तरीके से हम टैली सॉफ्टवेयर में negetive cash और नेगेटिव स्टॉक की वार्निंग को ऑन और ऑफ करते हैं। अगर आपको हमारी वीडियो अच्छी लगी इसको लाइक कीजिए, शेयर कीजिए, हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। हमारे चैनल पर आपको टैली, ई-वे बिल और जीएसटी से रिलेटेड लेटेस्ट वीडियो के अपडेट नोटिफिकेशन के थ्रू मिलती रहेगी। और साथ ही अगर आप हमारे साथ कोर्स में कंटिन्यूसली जुड़े रहना चाहते हैं तो इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में आपको टेलीग्राम और व्हाट्सएप के ग्रुप का लिंक मिल जाएगा, उस पर क्लिक करके आप हमारे मेंबर बन सकते हैं और फ्यूचर में आने वाली हर लेटेस्ट वीडियोस में नोटिफिकेशन के थ्रू मिल जाएगी। Thanks for watching this video.